यदि हम आपकी तरह बनना चाहें तो हमें क्या करना चाहिए? उसके प्रश्न के उत्तर में डॉक्टर कलाम ने जवाब दिया, जब आप युवा अवस्था में कदम रखें, जब आप युवा यानी कि पंद्रह साल से अठारह साल की उम्र में अवस्था यानी कि उस स्थिति में, जवानी में जब आप कदम रखेंगे, तभी आपको जीवन में, तभी आपको अपने जीवन में लक्ष्य निर्धारित, लक्ष्य कहाँ तक पहुँचना है, अपनी मंजिल तक, वह तय कर लेनी चाहिए। निर्धारित यानी तय करनी चाहिए कि हमें क्या बनना है। हमेशा कुछ बड़ा सोचो, जैसे ही यह अनुभूति हो, जैसे ही आपको यह लगे, यानी कि अनुभव हो अथवा संवेदना हो कि आप आखिर क्या बनना चाहते हैं, तभी से उस दिशा में, यदि आपको उससे आगे कुछ बनना है तो उस दिशा में, उसी दिशा में आपको प्रयास करना चाहिए। प्रयास यानी कि प्रयत्न और श्रम यानी कि मेहनत प्रारंभ शुरू कर देनी चाहिए। कहने का अर्थ है कि यानी कि जी तोड़ मेहनत करो, बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करनी है। ज्यों-ज्यों आप आगे बढ़ते जाएंगे, आपका सामना बाधाओं और आपका सामना किससे, तो मुश्किलों से और कठिनाइयों से होगा। आपको अपने अंदर दृढ़ साहस यानी बहुत ज़्यादा साहस पैदा करना होगा कि हम समस्याओं को पराजित यानी कि समस्याओं को, कठिनाइयों को हरा करने, हरा कर आगे बढ़ने में महारत हासिल करनी होगी। क्या करना हासिल होगा? तो महारत यानी कि योग्यता, कुशलता प्राप्त करनी होगी, तभी जीवन में सफल हो पाओगे आप, कि जीवन में आगे तुम बढ़ पाओगे। पहले यह जरूरी है कि आप निरंतर ज्ञान अर्जित करो। पहले क्या करो तो आप निरंतर हर रोज ज्ञान अर्जित करो यानी कि प्राप्त करो। प्रश्नकर्ता चिराग जैन, कक्षा सात, बॉम्बे कैम्ब्रिज, अंधेरी पश्चिम, मुंबई से। वह कौन सी बड़ी चुनौती है जिसका सामना हमें आज करना पड़ रहा है? कौन सी चुनौती? तो समस्या आपके सामने कौन सी समस्या बड़ी दिखाई दे रही है?
तो डॉक्टर कलाम ने उत्तर दिया, भारत को सन 2020 तक विकसित राष्ट्र विकास के रूप में पूरा विकसित राष्ट्र, विकास वाला, विकासशील हमको देश बनाना है। विकास के रूप में परिवर्तित करना है, परिवर्तित यानी कि बदलना है हमको। और देश के एक अरब से अधिक नागरिकों के चेहरे पर मुस्कान देखनी है। तो कैसे? तो यही राष्ट्र के सक्षम सक्षम सबसे बड़ी चुनौती है कि यही राष्ट्र की सक्षम बनाने में सबसे बड़ी चुनौती यानी कि समस्या है कि हमको देश को आगे ले जाकर विकसित विकास वाला देश बनाना है।